mutual fund से जुड़ी जितनी भी देश में पॉपुलर एएमसी हैं, आज के डेट में मोमेंटम बेस्ड स्ट्रेटजी पर डिपेंडेंट जो एनएफओ है बहुत तेज़ी से लॉन्च कर रहे हैं। और ये लॉन्च करने का रीज़न ये है कि जो रिटेल इन्वेस्टर हैं उनके बीच में ये मोमेंटम बेस्ड स्ट्रेटजी बहुत तेज़ी से पॉपुलर हो रहा है। पॉपुलर होने का रीज़न ये है कि एक तो ये इंडेक्स बेस्ड फंड होते हैं जिसकी वजह से इनका जो एक्सपेंस रेशियो होता है वो काफ़ी कम होता है, और वहीं पर रिटर्न के मामले में ये एक्टिव mutual fund को भी बहुत पीछे छोड़ दे रहे हैं। इसी के क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग दो इंडेक्स जो कि मोमेंटम स्ट्रेटजी पर बेस्ड है उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे और रिटर्न भी देख करके आप चौंक जाएंगे। अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहला इंडेक्स फंड जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे, Nifty 500 momentum 50 index fund. और अगर इसके बेस डेट यानी 2005 अप्रैल से अगर हम लोग बात करें तो 19-20 सालों में इन्होंने जो एनुअलाइज्ड रिटर्न बना करके दिया है 24.93%, यानी लगभग 25% का एनुअलाइज्ड रिटर्न पिछले 19-20 सालों से इस इंडेक्स ने बना करके दिया हुआ है। वहीं पर जो दूसरा पॉपुलर इंडेक्स है, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे Nifty mid cap 150 momentum 50 index fund. और अगर इसके रिटर्न की बात करेंगे तो ये उससे भी ज़्यादा रिटर्न दे रहा है। और पिछले अगर हम लोग बात करें बेस डेट 2005 से तो 19-20 सालों में इसने 25.33% यानी लगभग साढ़े पच्चीस परसेंट का एनुअलाइज रिटर्न बना करके दिया हुआ है। अब दोनों के स्ट्रेटेजी के बारे में एक बार डिटेल में बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं Nifty mid cap 150 momentum 50 index fund के बारे में। तो जैसा कि आपको नाम से ही स्पष्ट हो रहा होगा, ये मिड कैप का इंडेक्स होगा, यानी टोटल जो मिड कैप की कंपनी है सीरियल नंबर 101 से 250 तक जो कि बीएसई और एनएसई में लिस्टेड हैं, इन 150 कंपनी में से 50 कंपनी को चुना जाएगा। 150 में से केवल 50 कंपनी को चुना जाएगा और किस बेस पर? मोमेंटम के बेस पर, और इन 50 कंपनी में आपका पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा। अब ये मोमेंटम क्या होता है इसके बारे में एक बार बात कर लेते हैं। देखिए, जितने भी 150 स्टॉक्स होंगे मिड कैप कैटेगरी के, उन सबको एक नॉर्मलाइज्ड मोमेंटम स्कोर दिया जाएगा। किस बेस पर? पिछले 6 महीने और 12 महीने के प्राइस रिटर्न के हिसाब से। प्राइस रिटर्न के हिसाब से, यानी कि मान लीजिए कि किसी एक स्टॉक का मिड कैप कैटेगरी के एक स्टॉक का प्राइस 10 रुपया था और उसका प्राइस एक साल में बढ़ करके मान लीजिए 50 रुपया हो गया, तो प्राइस वाइज रिटर्न कितना हुआ? प्राइस वाइज अगर हम लोग रिटर्न देखेंगे परसेंटेज में तो कितना हुआ? यहाँ पर 40 रुपया बढ़ गया और कितने बेस पर? 10 बेस पर। अब इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो 400% आ जाएगा। कितना? 400%। इसी प्रकार से सभी का प्राइस वाइज रिटर्न वाइज सबको एक रैंक दिया जाएगा और रैंक देने के बाद से टॉप 50 रैंक वाले जो स्टॉक होंगे उनको सेलेक्ट करके एक इंडेक्स बनाया जाएगा जिसमें आपका पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा। अब यहाँ तो क्लियर हो गया कि चलिए ठीक है, हम 50 स्टॉक में पैसा इन्वेस्ट करेंगे, लेकिन किस वेटेज में करेंगे? तो इसके लिए आप देख सकते हैं stock weight are based on combination of the stock normalised Momentum score and its free float market capitalisation. यानी कि ये तो इसका नॉर्मलाइज्ड स्कोर हो जाएगा जो भी रिटर्न आएगा, उसके बाद से जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन ज़्यादा होगा उसके वेटेज ज़्यादा होने की संभावना है। क्यों? क्योंकि ये जो नॉर्मलाइज्ड स्कोर स्कोर <clears throat> आएगा और जो उनका फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन होगा उसके बेस पर डिसाइड किया जाएगा कि कितना किस स्टॉक में पैसा डाला जाएगा। जैसे मान लीजिए कि पाँच हज़ार करोड़ से लेकर के बीस हज़ार करोड़ के बीच में मार्केट कैपिटलाइजेशन होता है मिड कैप कैटेगरी का, यानी कि 101 से लेकर के 250 सीरियल नंबर टोटल 150 कंपनी है, तो सबका मार्केट कैपिटलाइजेशन अलग अलग होगा। किसी का हो सकता है 5000 करोड़ का हो, किसी का हो सकता है 19000 करोड़ का हो, ये भी तो हो सकता है ना, क्योंकि इन दो ये दोनों इसी रेंज में आ रही हैं। तो किसमें कितना ज़्यादा पैसा डाला जाएगा वो डिपेंड करेगा किसका मार्केट कैपिटलाइजेशन ज़्यादा है और किसका मोमेंटम स्कोर ज़्यादा है। दोनों के मल्टीप्लिकेशन के बाद से जो फाइनल वैल्यू आएगी उसके हिसाब से वेटेज तय किया जाएगा, यानी कि ज़्यादा स्टेबल कंपनी में आपका पैसा जाएगा और जो मोमेंटम में होगा। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आपके मन में ये सवाल आ सकता है कि मान लीजिए आज कोई स्टॉक मोमेंटम में चल रहा है, कल को ना चले तो तो उसके लिए यहाँ पर व्यवस्था की गई है कि ये हर छः महीने पर रीबैलेंसिंग किया जाएगा, यानी कि हर छः महीने पर जितने भी डेढ़ सौ स्टॉक्स होंगे मिड कैप कैटेगरी के, उनको फिर से मोमेंटम स्कोर और उनके फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन के मल्टीप्लिकेशन के बाद से जो फाइनल वैल्यू आएगी उसके हिसाब से उनका वेटेज और उनके हिसाब से स्टॉक तय किया जाएगा कि किस स्टॉक में पैसा डाला जाएगा। यानी कि ये हमेशा हर छः महीने पर बैलेंस करके केवल उन्हीं स्टॉक में आपके पैसे को इन्वेस्ट करेगा जो मोमेंटम में होगी और जो अच्छा खासा रिटर्न बना करके दे रही होगी। यही रीजन है कि पिछले 19-20 सालों में बेस डेट से इसने लगभग पच्चीस दशमलव तीन तीन परसेंट का एनुअलाइज रिटर्न दिखाया हुआ है। यहाँ तक आपको डाउट क्लियर हो गया। चलिए अब अगर हम लोग बात करें कि ये फंड कितना वॉलेटाइल होगा या नहीं होगा, तो अगर मैं स्टैंडर्ड डेविएशन की बात करूं, स्टैंडर्ड डेविएशन हमें ये बताता है कि जो हमें ये रिटर्न देखने को मिल रहा है सिंस इंसेप्शन, मतलब 19-20 सालों से, ये हमारा एवरेज हो गया। अगर इसको हम लोग मान लें कि 25% का हमें एवरेज रिटर्न देखने को मिल रहा है। अब mutual fund में या फिर स्टॉक में हमें इस प्रकार से फ्लैट रिटर्न तो देखने को नहीं मिलता है, मार्केट हमेशा इस प्रकार से अप डाउन अप डाउन करके बढ़ती हुई रहती है, यानी कि हमें एवरेज रिटर्न से किसी साल ऊपर भी रिटर्न मिल सकता है और किसी साल नीचे भी रिटर्न मिल सकता है। अब अपने एवरेज वैल्यू से ये कितना ऊपर जा सकता है और कितना नीचे जा सकता है, इसी के बीच के डिफरेंस को हम लोग बोलते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन। और ये स्टैंडर्ड डेविएशन जितना कम होगा उतना हमारे लिए बेहतर है। क्यों? क्योंकि जितना कम होगा वो अपने एवरेज के आसपास ही मूव करेगा और जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा ये फ्लक्चुएट करेगा अपने एवरेज से। ठीक है, तो इनका एवरेज अगर हम लोग देखें स्टैंडर्ड डेविएशन एवरेज रिटर्न के आसपास कितना ऊपर और कितना नीचे जा सकता है, तो एक साल में लगभग 20% का स्टैंडर्ड डेविएशन है, पाँच साल में भी 20% का, और सिंस इंसेप्शन इनका जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो लगभग सवा इक्कीस परसेंट का हो जाता है। उसके बाद से अगर हम लोग बात करें इनके बीटा की, बीटा हमें यह बताता है कि कोई भी फंड अपने इंडेक्स की तुलना में कितना वोलेटाइल है। क्योंकि ये ऑलरेडी खुद में ही एक इंडेक्स है, तो इसको कंपेयर किससे किया जा रहा है? निफ्टी 50 से। अब निफ्टी 50 क्या होता है? जो सबसे बड़ी पचास कंपनी होगी मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से, जो सीरियल नंबर एक से लेकर के पचास तक होंगे, जिनका मार्केट कैपिटलाइजेशन बीस हज़ार करोड़ से कहीं ज़्यादा होगा। तो उन इंडेक्स के आधार पर इस इंडेक्स का बीटा अगर हम लोग देखें तो एक साल में इसका बीटा एक दशमलव एक तीन के आसपास है। बीटा की वैल्यू अगर एक या फिर इससे ज़्यादा होती है तो वो जिससे कंपेयर किया जा रहा है उससे ज़्यादा वोलेटाइल माना जाएगा, यानी कि एक साल के टाइम फ्रेम में ये कहीं ज़्यादा वोलेटाइल है निफ्टी फिफ्टी से। वहीं पर अगर पाँच साल की बात करें और सिंस इंसेप्शन की बात करें तो ये वोलेटिलिटी के मामले में निफ्टी फिफ्टी से भी कम हो जाता है, यानी कि एक स्टेबल फंड की तरफ हमें ये इशारा कर रहा है कि जब आप लॉन्ग टर्म की बात करेंगे तो इनका जो निफ्टी फिफ्टी की तुलना में जो बीटा है, वोलेटिलिटी जो है वो कम हो जाती है। तो ये एक अच्छे और बेहतरीन फंड की तरफ हमें इशारा कर रहा है, ठीक है। इसके बाद से अगर हम लोग कुछ और टेक्निकल पॉइंट्स की बात करें, जैसे पीई रेशियो और पीबी रेशियो हमें ये बताता है, जैसे इनके और फंडामेंटल की बात करते हैं तो पीई रेशियो हमें ये बताता है कि कोई भी जहां पर भी हम पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं वहां पर एक रुपया रिटर्न कमाने के लिए हमें कितना ज़्यादा या फिर कितना गुना पैसा देना पड़ रहा है। जैसे कि ध्यान से सुनिएगा, पीई रेशियो का फुल फॉर्म होता है प्राइस टू अर्न रेशियो, यानी कि एक रुपया रिटर्न कमाने के लिए हमें छत्तीस रुपया तैंतालीस पैसा देना पड़ेगा। एक रुपया रिटर्न कमाने के लिए छत्तीस रुपया तैंतालीस पैसा देना पड़ेगा। पीई रेशियो जितना कम होगा उतना हमारे लिए बेहतर है। यानी कि अगर मान लीजिए किसी एक दूसरे फंड का पीई रेशियो बीस होता तो इसका मतलब ये होता कि हम एक रुपया कमाने के लिए बीस रुपया पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, और यहाँ पर एक रुपया पैसा कमाने के लिए लगभग साढ़े छत्तीस रुपया हमें इन्वेस्ट करना पड़ा है। पीई रेशियो का मतलब ये हो गया, ठीक है। इसके बाद से पीबी रेशियो की बात करते हैं। पीबी रेशियो का फुल फॉर्म होता है प्राइस टू बुक रेशियो। ये हमें ये बताता है, ध्यान से सुनिएगा, ये हमें ये बताता है प्राइस टू बुक रेशियो कि मान लीजिए कि कोई स्टॉक है एबीसी, अगर वो स्टॉक डूब गया तो इन्वेस्टर जो पैसा उसमें इन्वेस्ट किए हुए हैं उनको उनका पैसा कैसे मिलेगा। तो इस स्टॉक, इस कंपनी के जितने भी एक तरीके से एसेट्स होते हैं उन सबको बेच करके जितना भी पैसा रिकवर हो जाता है उसको जितने भी इन्वेस्टर होते हैं उनमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा। तो अब मान लीजिए कि कोई एक एबीसी कंपनी है तो उनके अगर हम लोग एसेट की बात करें तो एसेट में क्या आएगा, वो मान लीजिए कोई फैक्ट्री हो सकती है, तो कोई लैंड पर उनका कोई फैक्ट्री है तो वो ज़मीन जो है फैक्ट्री में जितने भी मशीन है वो सारे उनके एसेट्स हैं, जबकि उनमें जो काम करने वाले एम्प्लॉय हैं वो एसेट नहीं है बल्कि वो लाइबिलिटीज में आती हैं, क्योंकि आप एम्प्लॉय को तो बेच करके पैसा रिकवर करेंगे नहीं, बल्कि उनकी जो सैलरी बन रही है वो कंपनी को पे करना है तो वो उनकी लाइबिलिटीज बनती है। तो अ, इसके बेस पर हम लोग पीबी रेशियो यानी प्राइस टू बुक रेशियो के आधार पर हमें यह पता चलता है कि अगर कंपनी डूबी, इन केस कंपनी डूबी तो जितना आप इन्वेस्ट कर रहे हैं या फिर जितना आपको पैसा रिकवर मिलेगा जब कंपनी डूबती है तो उससे कितना गुना ज़्यादा आप पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं एक रुपया रिटर्न कमाने के लिए। यानी कि अगर ऐसे समझिए ऐसे समझिए, अगर कंपनी डूबने पर आपको एक रुपया पर शेयर के हिसाब से रिटर्न मिलेगा तो आप साढ़े पाँच रुपया आज के डेट में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं। यानी कि कंपनी डूबने पर सिर्फ आपको एक रुपया मिलेगा और आप एक शेयर का प्राइस आज के डेट में साढ़े पाँच रुपया दे रहे हैं। तो ये हमें बताता है कि किसी भी फंड में फंडामेंटल्स हमें ये बताते हैं कि कितना रिस्क है या फिर कितना उसमें एक तरीके से कम रिस्क है। तो यहाँ पर देखिए, ये सारी चीज़ें जो होती हैं, जो फंडामेंटल्स पीई और पीबी की बात होती है, वो स्टॉक्स में हमें एग्जैक्टली पता चलता है। अब ये कोई स्टॉक तो है नहीं, ये ग्रुप ऑफ स्टॉक्स है, एक बास्केट है जिसमें मल्टीपल स्टॉक्स हैं, यानी 50 स्टॉक का ये इंडेक्स है। तो इसको लेकर के बहुत ज़्यादा आपको कंसर्न नहीं रहना है, सिर्फ मैं आपको फंडामेंटल समझाने के लिए बातें बता रहा था, ठीक है। तो अगर इस फंड की हम लोग बात करें तो नो डाउट इनका रिटर्न काफ़ी डिसेंट है, लगभग साढ़े पच्चीस परसेंट के आसपास, और इनका स्टैंडर्ड डेविएशन भी देखा जाए तो ठीक ठाक है, और इनका अगर बीटा भी देखा जाए तो काफ़ी बेहतरीन है। तो अगर आप चाहें तो इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं कि ये कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए वीडियो बनाई जा रही है। और ये जो इंडेक्स है वो केवल और केवल मिड कैप के पचास स्टॉक में पैसा डालेगा, तो यहाँ पर जो आपका इन्वेस्टमेंट होगा वो प्योर मिड कैप कैटेगरी में इन्वेस्टमेंट होगा। अगर आप मिड कैप कैटेगरी में कोई एक्टिव फंड लेते हैं, जैसे मोतीलाल ओसवाल या फिर कोई भी आप क्वांट का ले लीजिए या फिर <clears throat> एसबीआई का ले लीजिए या फिर एचडीएफसी का ले लीजिए, वो सारे में अगर आप देखेंगे तो सेबी के गाइडलाइन के अनुसार पैंसठ परसेंट मिड कैप कैटेगरी में, बाकी का पैंतीस परसेंट फंड मैनेजर जहां चाहे, चाहे लार्ज कैप में या फिर स्मॉल कैप में वो डाल सकता है या फिर डेट में डाल सकता है। लेकिन ये चूंकि mid cap based index fund है तो इसमें हंड्रेड परसेंट पैसा जो है आपका वो मिड कैप में ही जाएगा, चाहे मिड कैप कैटेगरी अच्छा परफॉर्म कर रही हो या ना कर रही हो। तो यही रीजन है कि इन्होंने अच्छा खासा रिटर्न बना करके दिया हुआ है मिड कैप कैटेगरी में, क्योंकि यहाँ पर लार्ज कैप में आप, आपका पैसा नहीं जाएगा, स्मॉल कैप में आपका पैसा नहीं जाएगा, केवल और केवल मिड कैप में जाएगा। अब जब लार्ज कैप में, में आपका पैसा नहीं जाएगा तो आप इसे समझ पाएंगे कि ये बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होगा। अगर मिड कैप कैटेगरी परफॉर्म नहीं कर पा रही होगी तो आपका ये फंड भी परफॉर्म नहीं करेगा। लेकिन अगर आप इसको लॉन्ग टर्म तक के लिए होल्ड करके रखते हैं तो आप बेहतरीन रिटर्न पा सकते हैं। हिस्टोरिकल डेटा हमें यही बताता है। चलिए अब बात कर लेते हैं दूसरे इंडेक्स की, निफ्टी 500 मोमेंटम 50। ये भी मोमेंटम स्ट्रेटजी पर बेस्ड एक इंडेक्स फंड है, लेकिन कैसा इंडेक्स होगा जिसमें निफ्टी 500 के सारे स्टॉक्स शामिल होंगे, यानी कि एक से लेकर के 500 सीरियल नंबर तक जितनी भी कंपनीज हैं, 100 कंपनी लार्ज कैप की, 150 कंपनी मिड कैप की और 250 कंपनी स्मॉल कैप की, तीनों को मिलाकर के टोटल 500 कंपनी में से 50 कंपनी को चुना जाएगा। किस बेस पर? मोमेंटम के बेस पर, और इन 50 कंपनी का एक इंडेक्स बना करके उसमें आपका पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा। अब ये किस बेस पर कंपनी चुनी जाएगी तो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, नॉर्मलाइज्ड मोमेंटम स्कोर प्रत्येक कंपनी को दिया जाएगा और वो कैसे कैलकुलेट किया जाएगा? छः महीने और बारह महीने के प्राइस रिटर्न के हिसाब से। और स्टॉक का जो वेट होगा वो कॉम्बिनेशन होगा किसका? स्टॉक नॉर्मलाइज्ड मोमेंटम स्कोर का और फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन का। फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन का, यानी कि जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन ज़्यादा होगा और जिसका मोमेंटम स्कोर ज़्यादा होगा, तो जाहिर सी बात है मल्टीप्लाई करने पर उसका एक तरीके से वैल्यू भी ज़्यादा आएगा, मोमेंटम स्कोर और नॉर्मलाइज फ्री फ्लोट मार्केट का, तो उसका जित, जितना ज़्यादा वेटेज आएगा उसके हिसाब से आपका पैसा उसमें डाला जाएगा। अब ये जो Nifty 500 momentum 50 index fund है, अगर इनके बेस डेट की बात करें तो ये भी बेस डेट आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे 2005 का ही है और लगभग सेम है, यानी कि लगभग 19-20 साल में भी इसने जो रिटर्न बना करके दिया है वो लगभग 25% का रिटर्न बना करके दिया हुआ है। थोड़ा सा कम मिड कैप कैटेगरी से यहाँ पर रिटर्न देखने को मिल रहा है, जो कि इग्नोर किया जा सकता है क्योंकि जब आप लॉन्ग टर्म की बात करते हैं तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है, हो, हो ही जाता है। अब अगर इनके कुछ टेक्निकल पॉइंट्स की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर देखिए ये स्टैंडर्ड डेविएशन इनका एक साल में उससे ज़्यादा दिख रहा है, पाँच साल में भी ज़्यादा दिख रहा है और सिंस इंसेप्शन की बात करें तो वहाँ पर भी ज़्यादा दिख रहा है। और बीटा की बात करेंगे तो उससे बीटा हर एक टाइम फ्रेम में आपको ज़्यादा दिख रहा है, यहाँ पर उनका बीटा पॉइंट एट था, ठीक है। और अगर हम लोग बात करें इनके फंडामेंटल्स की, तो इनका जो पीई रेशियो है वो पीई रेशियो अगर आप देखेंगे वहाँ पर 36 का था और यहाँ पर आपको 31 का मिल रहा है। और पीबी रेशियो देखेंगे तो लगभग सेम है, वहाँ पर 5.49 का था और यहाँ पर 5.52 का है, तो ये लगभग सेम है, ठीक है। इसके बाद से अगर ये तो टेक्निकल डेटा हमें बता रहा है कि ये फंड जो है निफ्टी 50 की तुलना में ज़्यादा वोलेटाइल है, जो मिड कैप कैटेगरी का 150 mid cap 50 momentum fund था उससे ये ज़्यादा वोलेटाइल बताया जा रहा है टेक्निकल डेटा के हिसाब से। लेकिन एक्चुअली में एक बार हम लोग समझते हैं कि ये कैसे इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब जैसे यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसमें लार्ज कैप भी शामिल है, मिड कैप भी शामिल है और स्मॉल कैप भी शामिल है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया, क्योंकि ये टोटल निफ्टी 500 को ट्रैक करेगा, उसमें से 50 स्टॉक को चुना जाएगा। अब 50 स्टॉक में लार्ज का भी कुछ आएगा, मिड का भी कुछ आएगा और स्मॉल का भी कुछ आएगा, तीनों को मिलाकर के ये इंडेक्स बना हुआ है। तो यहाँ पर आप समझ पा रहे होंगे कि ये एक फ्लेक्सी कैप की तरह बिहेव करेगा। कैसा? फ्लेक्सी कैप की तरह, जिसमें लार्ज भी, मिड भी और स्मॉल तीनों शामिल है, ठीक है। मल्टी कैप मैं क्यों नहीं कह रहा हूं, क्योंकि मल्टी कैप में फिक्स होता है कि आपका 25 25 25 तीनों लार्ज, मिड और स्मॉल कैप का होना ही चाहिए, जबकि फ्लेक्सी कैप में इस प्रकार की कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होती है, वो फंड मैनेजर के ऊपर डिपेंड करता है। क्योंकि यहाँ पर फंड मैनेजर एक्टिवली आपके फंड को मैनेज नहीं करेगा, बल्कि ये एक इंडेक्स फंड है, तो जो भी अपने मोमेंटम के बेस पर और जो भी अपने फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन के बेस पर सेलेक्ट होगा वही इस इंडेक्स में शामिल होगा। तो चूंकि यहाँ पर लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप तीनों शामिल हैं, तो जब मार्केट में मान लीजिए हैवी करेक्शन देखने को मिला, मान लीजिए स्मॉल कैप में, मिड कैप में हैवी करेक्शन देखने को मिला, तो उस समय लार्ज कैप का जो पोर्शन होगा वो आपको थोड़ा सा बैलेंस प्रोवाइड करेगा। जबकि निफ्टी 150 मिड कैप 50 मोमेंटम वाले में अगर आप देखेंगे तो वहां पर केवल और केवल मिड कैप कैटेगरी का स्टॉक केवल शामिल था, 50 स्टॉक। तो अगर मिड कैप कैटेगरी परफॉर्म नहीं कर पा रही है तो उस कंडीशन में वो भी इंडेक्स परफॉर्म नहीं कर पाएगा, जबकि ये वाला जो इंडेक्स है वो ज़्यादा अगर आप देखेंगे तो एक तरीके से डाइवर्सिफाइड फंड है। ज़्यादा डाइवर्सिफाइड फंड की बात करें तो ये वाला आपका ज़्यादा डाइवर्सिफाइड फंड है। अगर आप बात करें कि दोनों में से कौन से इंडेक्स में आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, तो देखिए जो टेक्निकल डेटा हमें बताया जा रहा है उसके हिसाब से ज़्यादा वोलेटाइल आपका अगर हम लोग देखें तो ज़्यादा जो वोलेटाइल है वो आपका है Nifty 500 momentum 50 index fund, क्योंकि इनका जो बीटा का वैल्यू है निफ्टी 50 की तुलना में वो ज़्यादा है, ज़्यादा है और इनका स्टैंडर्ड डेविएशन भी ज़्यादा है। जबकि अगर बात करें Nifty mid cap 150 momentum 50 index fund की, तो इनका आप अपना स्टैंडर्ड डेविएशन देखिए, ये उनसे थोड़ा सा कम है, यानी कि ये कम वोलेटाइल माना जाएगा निफ्टी 50 की तुलना में, और इनका जो बीटा का वैल्यू है वो भी कम दिखाया जा रहा है और रिटर्न भी आपको ज़्यादा देखने को मिल रहा है उससे। तो अगर आप रिस्क ज़्यादा लेकर के अच्छा रिटर्न चाहते हैं और केवल मिड कैप में केवल इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो निफ्टी 150 मिड कैप 50 जो इंडेक्स है वो आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है। वहीं पर अगर आप एक डाइवर्सिफाइड फंड चाहते हैं जिसमें लार्ज कैप भी हो, मिड कैप भी हो, स्मॉल कैप भी हो, तो उस कंडीशन में आपका Nifty 500 momentum 50 index fund बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है। अब किसी के मन में अगर ये प्रश्न आ रहा है कि क्या मैं दोनों में इन्वेस्टमेंट कर सकता हूं, तो जी हां, आप दोनों में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्योंकि एक में आपका लार्ज, मिड और स्मॉल तीनों शामिल है और दूसरे में केवल आपका मिड शामिल है। यहां तक क्लियर हो गया। अगर हम लोग बात करें निफ्टी 500 MOMENTUM 50 की, तो नो डाउट उनका डाइवर्सिफिकेशन ज़्यादा है क्योंकि इसमें लार्ज, मिड और स्मॉल तीनों शामिल है। अब ये जो डेटा पब्लिश किया गया है एनएसई के द्वारा, वो हर एक क्वार्टर में ये डेटा पब्लिश किया जाता है। जैसे अगर आप देखेंगे तो 30 सितंबर 2024 का ये डेटा है, तो हो सकता है अगली बार जब डेटा है तो यहाँ पर स्टैंडर्ड डेविएशन आपको निफ्टी 500 MOMENTUM 50 का कम दिखे मिड कैप से, क्योंकि ये टोटली डिपेंड करता है कि मार्केट में इस समय क्या सिनेरियो चल रहा है, कौन सा MOMENTUM में है। हो सकता है मिड कैप अगर ज़्यादा MOMENTUM में हो, ज़्यादा रिटर्न बना करके दे रहा हो, तो आपको यहाँ पर रिटर्न ज़्यादा देखने को मिलेगा। और अगर मान लीजिए लार्ज कैप MOMENTUM में आ गया और मिड कैप थोड़ा सा डाउन हो गया, तो उस कंडीशन में आपको वो वाला निफ्टी 500 MOMENTUM 50 इंडेक्स फंड में ज़्यादा रिटर्न देखने को मिलेगा। जबकि बहुत बड़ा अंतर नहीं है दोनों में रिटर्न की बात करें तो। पिछले उन्नीस बीस साल का ही मैं रिकॉर्ड दिखा रहा हूँ इनके जो ऑफिशियल डेटा है उसके हिसाब से, और निफ्टी का मिड कैप 150 का MOMENTUM 50 इंडेक्स फंड पच्चीस दशमलव तीन तीन परसेंट का दे रहा है और वो आपको चौबीस दशमलव नौ तीन परसेंट का रिटर्न दे रहा है। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर गैप नहीं है, आप समझ पा रहे होंगे लगभग 25 परसेंट का दोनों एनुअलाइज रिटर्न बना करके दे रहा है। तो आपको खुद तय करना है कि आपको डाइवर्सिफाइड फंड चाहिए या फिर केवल मिड कैप कैटेगरी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उस कंडीशन में आप खुद ये डिसाइड कर सकते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, मेरा एफर्ट कैसा लगा, comment के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।